अगर आप पहली बार the laptop खरीदें के सोच गए हैं तो अगर आपका काम ईसिली ज्यादा नहीं है तो आप उस टैप का laptop नहीं कर दें जो ज्यादा commercial laptop होता है तो commercial laptop के अलग अधने स्पेसिफिकेशन अधने और एक general laptop के अलग specification होता है, general laptop जिसमें आप normal MS Word चला सकते हैं, movie देख सकते हैं, कुछ छोटे-मुटे काम कर सकते हैं, लेकिन आप commercial laptop खरीदते हैं, जिसमें आप coding कर सकते हैं, 3D game खेल सकते हैं, और भी कुछ technical work कर सकते हैं, तो उसके लिए एक अलग specification होता है, उसमें जो Intel का processor ह होता है, वो आइदर P होता है, P series में और H series में, आप इसको देखे, P series और S series को जरूर देखे, P series और S series जो स्पेसिफिकेशन है, वो coding के लिए किया गया है, अक्सर अगर आप P series और S series ले ले लेते हैं, general laptop के लिए तो वो आपको ज्यादा useful नहीं होगा, क्योंकि वो advanced version के laptop ह आप RAM ले सकते हैं, coding के लिए 8GB तक RAM ले सकते हैं, और अगर आप उसमें जाएंगे पोसेसर तो Intel का P series और S series जाएंगे हैं, और आप उसमें अगर हार्डिक्स आपका है, हार्डिक्स तो आप 512GB तक ले सकते हैं, minimum मैं को बता रहा हूँ कि इस से ज़्यादा भी आप ले सकत हैं, और अगर आपको coding में ज्यादा interest है, तो आप उसमें 3D card भी लगा सकते हैं, 3D game खेलने के लिए, एक visual effect ज्यादा अच्छा रहता है, तो इस तरह से आप नया laptop का खरीदने चाह रहे हैं, यह सारे specification का को ध्यान में रख करके नया laptop खरीदें